नमस्कार, सभी दर्शकों का मैं डॉक्टर मंजुल जोशी अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ साथियो आज की वीडियो में हम जानेंगे शनी ग्रह के बीज मंत्र को सिद्ध करने की विधी जोतिश शास्त्र में शनी देव को न्याय का देवता कहा गया है साथियो शनी ग्रह आकार में ब्रहस्पति के बाद दूसरे सबसे बड़े ग्रह है शनी देव को सूर्य पुत्र कहा जाता है पर शनी और सूर्य की आपस में शत्रुता भी मानी जाती है भारतिय जोतिश में शनी देव को कर्म फल दाता कहा गया है साथ ही साथ यह आयू, मृत्यू, दरिद्रता, दुख, रोग, पीड़ा, आजिवीका, विज्ञान, लोहा, खनिज, कर्मचारी, सेवक, जेल, उदासी, ठकान, इत्यादी के भी कारक माने जाते हैं दोस्तो, शनी देव एक राशी में धाई साल विराजमान रहते हैं, इसलिए उनका प्रभाव सबसे अधिक पड़ता है अगर आपकी जन्म कुंडली में शनी देव अशुव हों, तो और भी ज़्यादा कष्ट उठाने पड़ते हैं साथियो, जोतिस से जुड़ी जानकारिया मुप्त में प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथियो, शनी देव जैसा की आपको बताया, एक राशी पर धाई साल रहते हैं, तो शनी देव का प्रभाव व्यक्ति पर धिरे धिरे पड़ता है बुरे कर्म करने वालों को शनी देव दंडित करते हैं और शनी देव प्रसन होने पर सभी मनो कामनाओं को भी पूर्ण करते हैं जन्म कुंडली में शनी की इस्तिती मजबूत करने के लिए और उनका शुब प्रभाव प्राप्त करने के लिए शनी देव के बीज मंतर का जब काफी लाफकारी रहता है साथियो हमारे द्वारा कुंडली चेक करके आपकी समस्याओं के समाधान भी बताए जाते हैं रत्न धारन की सलाहा भी दी जाती है अपना अपॉइंट्मेंट बुक करने के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिये नंबर पर संपर्क कर सकते हैं कुंडली में शनी देव के अशुब या नीच रासी यानी मेश में इस्तित होने से अशुब परणाम मिलते हैं अगर जन्म कुंडली में शनी साड़े साती या शनी देव की ढईया या शनी की महाटशा में चल रही है तो शनी देव अशुब हैं तो और भी कश्टा आपको भुगतने पड़ते हैं शनी पीड़ा निवारन के उपायों में सबसे प्राचीनतम और सरल सटीक जो उपाय है वो है शनी देव के बीज मंतरों का जब करवाला शनी जेव के बीज मंत्रों को अगर सिद्ध कर लिया जाए तो शनी जेव के नकारात्मक परिणाम काफी हद तक कम हो जाते हैं और शुब परिणाम मिलने लगते हैं साथियो यदि जन्म कुंडली में शनी अशुब या तिर्क भावों में प्रजेंट हो तो इन दोशों के निवारन के लिए शनी बीज मंत्रों का जब अतिलाफकारी रहता है अगर शनी आपकी कुंडली में भारी हैं या शुब प्रभाव नहीं दे रहे हैं तो व्यक्ति के स कालापन भी नजर आने लगता है शनी का अशुब प्रभाव होने पर परिवार और कारोवार दोनों में परशानिया आने लगती हैं व्यक्ति धार में कारियों से बिमुख होने लगता है और गलत संगति में भी आ जाता है तथा उसका क्रोध बहुत बढ़ जाता है और शनी के बीज मंतर को सिध्ध करने से जन्व पत्रिका में शनी के अशुब प्रभाव क खत्म होते हैं साड़े साती ढईया और शनी की महादसा अंतर दसा में सकारात्मक परिणाम मिलते हैं शनी बीज मंत्र से धन्धान्य प्रतिष्ठा, मान सम्मान, राजपत, इत्यादिकी प्राप्ती और व्यापार में ब्रिद्धी तथा सभी मनोकामनाओं की पूर्ती होती है कुम्भ और मकर राशिके जातकों को शनीजेव के बीज मंत्र जब से अच्यदिक लाब होता है आईए जानते हैं क्या है शनीजेव का साथ्विक बीज मंत्र और इसे कैसे सिद्ध करें आगे की वीडियो को ध्यान से देखिए यदि आपकी फिर भी कोई क्वेरी रहती है तो कमेंड बॉक्स के माध्यम से मुझे अपडेट कर सकते है शनीजेव का बीज मंत्र जपने से पहले अपने पूजा घर में यदि आप शनी यंत्र को इस्थापित करें तो ज़्यादा लाबजायक होता है या उरत की डाल की धेरी भी आप काले कपले में बना करके शनीजेव को इस्थापित कर सकते हैं शनीजेव का सात्विक बीज मंत्र है ओम शम शनेश्चराय नमः इसक्रिन पर आपको विजिबिल हो रहा है आपकी सुभिधा के लिए हिंडी और इंगलिश दोनों में लिखा हुआ है इसकी जो जब संक्या है वहाँ 23,000 है और जब का जो प्रिफरेबल टाइम है वहाँ वैसे तो शाम को होता है पर अगर आप शाम का अरेजमेंट ना कर पाएं तो आप मौरनिंग पे भी कर सकते हैं इसे किसी भी शनिवार से प्रारफ में करे तो अच्छा रहता है कृष्ण पक्ष का शनिवार मिले तो बेस्ट रहता है जो अनुष्ठान आप करेंगे इसमें 23 दिन का समय आपको लगता है प्रति दिन आपको 108 मनके की 10 माला जपनी है और ऐसा आप करे तो 23 दिन में यहाँ बीज मंतर सिद्ध हो जाता है जबके लिए आप काली तुलसी की माला या रुदराक्ष की माला का प्रियोग कर सकते हैं मंतर जब एक नियत समय और नियत इस्थान पर करें मंतर जबके दोरान पवितरता बनाए रखें भोजन और आचार विचार सुद्ध और सात्विक होन चाहिए कल्यूग में विशेश लाप के लिए चार गुना यानि के 92,000 जब करने की सलाहा भी दी जाती है उसे आप 23,000 के 4 चरणों में पूरा कर सकते हैं मंत्र जब पूरा होने के पश्चात दसांस हवन करना चाहिए दसांस ना बन पाए तो कम से कम 108 बार हवन अवश्य ही कर प्रतिजीन 108 बार है मंत्र का जब करें यह शनिवार को भी मंत्र जब करें तो आपको शनीदेव के शुप परनाम प्राप्त होते हैं शनिदेव धन नोकरी व्यापार में उन्नती पreated and करते हैं और आपकी सभी समयश्यां से मुक्ति भी जिलाते हैं इस मंत्र जब के बाद क शनिजेव के बीज मंतर को 23 दिनों में आप किस प्रकार सिद्ध कर सकते हैं यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अन्य किसी क्वेरी के लिए कमेंड बॉक्स के माध्यम से अपडेट कर सकते हैं आप स अभी का समय शुब रहे देखते रहिए डॉक्टर मंजुल जोसी यूट्यूब चैनल धन्यवाद